दोस्तों, मेरी video series zero defect how to achieve, इस सीरीज़ का ये थर्ड वीडियो है। इससे पहले दो वीडियो मैं ऑलरेडी रिलीज़ कर चुका हूँ। वो वीडियोज़ आप लोगों ने देखे हैं और काफ़ी पसंद भी किया है, जिसके लिए मैं आप सबको धन्यवाद देता हूँ। पिछले दो वीडियोज़ में हमने देखा कि किसी कंपनी के अंदर Rejection data का मैनेजमेंट हम कैसे करते हैं, कैसे उसको हम प्रायोरिटाइज करते हैं component wise and defect wise. Component wise prioritization करने के बाद उसका Action Plan कैसे बनाते हैं, ये हमने पिछले वीडियो में सीखा। इस वीडियो में हम जानेंगे कि डिफेक्ट वाइज प्रायोरिटाइजेशन करने के बाद हम उसका Action Plan कैसे बनाते हैं। दोस्तों, आप सभी को मेरा नमस्कार। जैसा कि आप जानते हैं, मैं हूं वीरेश चौहान। मैं पिछले तीस वर्ष से अधिक समय से Die Casting इंडस्ट्री के साथ जुड़ा हुआ हूं। इस Die Casting इंडस्ट्री में काम करते हुए मैंने काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस गेन किया है और जो भी एक्सपीरियंस मैंने गेन किया है वो सारा एक्सपीरियंस अपने वीडियोस के माध्यम से मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं। और मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो लोग अभी मेरे चैनल पर नए आए हैं या जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा दें, जिससे कि आने वाले वीडियोस उनको सबसे पहले मिल सकें। और एक रिक्वेस्ट और भी है दोस्तों, आप मेरे इस Digi scanner चैनल को लाइक करें, साथ में अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे कि अधिक से अधिक लोगों को इस मेरे वीडियोस के माध्यम से मेरे एक्सपीरियंस का लाभ उन तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
अब मैं आपको ले आया हूँ अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर। यहाँ पर हम देखेंगे कि ए टाइप डिफेक्ट के लिए कैसे हमें प्लान बनाना है, कैसे उसको एग्जीक्यूट करना है। जैसा कि आपको मैंने पिछले वीडियो में बनाया कि हम Rejection data को दो तरह से एनालाइज करते हैं, एक तो कंपोनेंट वाइज जिसमें टॉप जो कंपोनेंट कंट्रीब्यूटर होते हैं, और उसके बाद दूसरा डिफेक्ट जो टॉप कंट्रीब्यूटर होते हैं, तो उसके हिसाब से हम प्रायोरिटाइज करते हैं। तो पिछले वीडियो में हमने ऑलरेडी देखा कि कंपोनेंट वाइज जब प्रायोरिटाइज करते हैं तो उनका हम Action Plan कैसे बनाते हैं, कैसे एग्जीक्यूट करते हैं। यहाँ हम बनाने जा रहे हैं Action Plan Defect बेसिस पे। आपकी कंपनी में जितने भी डिफेक्ट रिपोर्ट हुए हैं लास्ट सिक्स मंथ में, या अगर आपने थ्री मंथ का डेटा लिया है, तो उस डेटा को एक एक्सेल की सीट में पुट कर देना है, जैसा कि यहाँ मैंने दिखाया हुआ है। इस एक्सेल की सीट में पुट करेंगे तो यहाँ आप डिफेक्ट के देखेंगे इस कॉलम में, डिफेक्ट वाले में यहाँ मैंने पुट कर रखा है और लगभग इकतालीस डिफेक्ट मैंने यहाँ आइडेंटिफाइड किए हैं ए टाइप के। उसी तरह से आपने बी टाइप डिफेक्ट सेपरेट कर देने हैं। ए टाइप बी टाइप में क्या फ़र्क है ये दोस्तों मैं अपने पुरानी वीडियोस में ऑलरेडी बता चुका हूँ। अगर आपको अभी नहीं कोई क्लैरिटी है या जो साथी मेरे नए जुड़े हैं मेरे इस चैनल पे, वो मेरे पुराने वीडियोस देख के उनसे क्लियर कर सकते हैं। इसी तरह सी टाइप के भी आपने शीट बनानी है।
तो ए टाइप डिफेक्ट में जो आपने सीट बनाई है उसमें हमें क्या-क्या लेना है वो अब मैं आपको क्लियर करता हूँ। दोस्तों इस सीट का मैंने नाम दिया है plant level defect matrix A type, क्योंकि ये डिफेक्ट मैट्रिक्स है, इसमें मैंने डिफेक्ट भी कैप्चर किए हैं सारे, एंड then ये डिफेक्ट किस प्रोसेस में आ रहा है वो मैंने यहाँ कैप्चर किया हुआ है। फर्स्ट कॉलम में मैंने यहाँ डिफेक्ट नोट कर दिए सारे, देन उसके बाद कॉलम में मैंने सारी प्रोसेस नोट कर दी, जिसमें आप देख रहे हैं melting, casting, fettling, machining, painting and assembly है। तो इसी तरह से आप भी अपनी सारी प्रोसेस नोट कर लेंगे, और अगर आपकी कोई डिफरेंट प्रोसेस है तो इसके हिसाब से आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। सेकंड, अगर इनका लीजेंड देखेंगे तो यहाँ मैंने दो तरह के लीजेंड दिए हुए हैं। एक लीजेंड में मैंने दिखाया हुआ है कि अगर मेरा राइट का निशान या टिक का निशान लगा होता है कॉलम में तो इसका मतलब है कि डिफेक्ट उस प्रोसेस में एग्जिस्ट करता है। अगर टिक के निशान के साथ मैं ग्रीन फिल कर देता हूं तो इसका मतलब मेरा उस प्रोसेस में डिफेक्ट एग्जिस्ट करता था, परंतु अब वो एलिमिनेट हो चुका है। एग्जाम्पल के लिए आप देखेंगे ये नॉन फिल डिफेक्ट मैंने यहाँ नोट किया हुआ है, ये मेरा Casting Process में एग्जिस्ट करता है, लेकिन मैंने काउंटर मेजर लिया तो ये अब एलिमिनेट हो चुका है। तो ये मैंने आपको एग्जाम्पल के लिए और क्लियर कर दिया। यहाँ जैसे आप देखेंगे ये सारे डिफेक्ट जो मैंने नोट किए हुए हैं। उसके बाद प्रोसेस में आप देखेंगे non fill, catching, metal on C ring, anchor pin, तो जो भी डिफेक्ट है आपके ये सारे डिफेक्ट Casting से रिलेटेड है। देन मशीनिंग में डिफेक्ट हैं जैसे dimension over size, under size, die over size, under size, तो इस तरह की ये मशीनिंग के डिफेक्ट हो गए। अगर मैं इसी चीज़ को नीचे की तरफ जाता हूँ तो आप देखेंगे पेंटिंग के भी डिफेक्ट हैं, फैटलिंग के भी डिफेक्ट हैं। या फैटलिंग में आप बोलेंगे दोस्तों क्या डिफेक्ट निकल सकता है, जैसा कि आप जानते हैं फैटलिंग एक मैनुअल ऑपरेशन है। मैनुअल ऑपरेशन में अगर किसी कंपोनेंट को आप वॉइस में पकड़ रहे उसकी फैटलिंग करते हैं तो ये कंफर्म है कि आपका एल्यूमिनियम का कंपोनेंट अगर आप वॉइस में पकड़ के फैटलिंग करेंगे तो उसके ऊपर डेंट आएगा ही आएगा। तो इस तरह का जो डिफेक्ट आएगा वो हंड्रेड परसेंट लगेगा, हंड्रेड परसेंट कंपोनेंट के अंदर, तो इसको हम ए टाइप बोलेंगे। इसके लिए अगर हम जैसे एल्यूमिनियम के जॉज बना देते हैं तो फिर ये डिफेक्ट एलिमिनेट हो जाएगा, यानी ज़ीरो हो जाएगा। तो ये इस तरह से मैंने फैटलिंग का भी डिफेक्ट कैप्चर किया हुआ है। सिमिलर वे में आप देखेंगे तो बी टाइप की लिस्ट भी मैंने आइडेंटिफाइड की हुई है प्लांट लेवल पे, ऐसी सी टाइप की प्लांट लेवल पे। तो दोस्तों अब ये हमने लिस्ट तो आइडेंटिफाइड कर ली हमने, अब इसके बाद क्या करना है हमें, जो मेरे किसी भी Die Casting इंडस्ट्री में या high pressure die casting industry में जो मेजर डिफेक्ट रहते हैं वो हमेशा या तो नॉन फिल रहेगी या बिलो होल रहेगी। और सेम चीज़ हमने लास्ट अपने वीडियोस में देखी थी कि नॉन फिल का डिफेक्ट ही सबसे मेजर कंट्रीब्यूटर था हमारा शॉप के अंदर। तो इस वीडियो में दोस्तों हम ही एग्जाम्पल के तौर पर नॉन फिल के लिए हमें कैसे स्टडी करनी है यही मैंने लिया हुआ है। अब आपको इसके बाद एक नेक्स्ट सीट और बनानी होगी, जिस तरह से मैंने बनाई है। यहाँ आप देखेंगे इस सीट में मैंने आइडेंटिफाइड किए हैं list of action and horizontal deployment plan. दोस्तों जब आप किसी भी कंपोनेंट के ऊपर स्टडी करके फाइनल एक्शन आप लेते हैं देन उसके बाद काउंटर मेजर भी ले लेते हैं, तो फिर आपको उसका हॉरिजॉन्टल डेवलपमेंट भी करना पड़ता है। तो इसीलिए मैंने इस सीट का नाम दिया है list of actions and horizontal deployment. इस सीट के अंदर आपने क्या करना है, केवल नॉन फिल डिफेक्ट के लिए ही जो आपने एक्शन या काउंटर मेजर लिए हैं उन्हीं को आइडेंटिफाई करके रखना है। इसी तरह से आपकी हर डिफेक्ट के लिए एक सीट बनेगी। अब यहाँ देखेंगे दोस्तों, सीरियल नंबर मैंने यहाँ दिया हुआ है, तो केवल नॉन फिल डिफेक्ट के लिए मेरे लगभग 27 कॉज मैंने आइडेंटिफाइड किए हुए हैं और ईच कॉज के अगेंस्ट मैंने एक्शन लिए हुए हैं। तो इस सीट के बारे में और थोड़ा मैं क्लियर कर देता हूँ आपको। जैसे कि फर्स्ट कॉलम में आप देख रहे हैं सीरियल नंबर, वो नेचुरली रहता ही है किसी भी सीट में। कॉज क्या आइडेंटिफाइड हुआ था, जैसा मैंने आपको पहले भी क्लियर कर रखा है दोस्तों कि किसी भी ए टाइप डिफेक्ट में हमें कॉज आइडेंटिफाइड होता है। उसके बाद किस मशीन या डाई में ये कॉज आइडेंटिफाइड हुआ, देन उस पर हमने फाइनल एक्शन क्या लिया, फाइनल एक्शन लेने के बाद काउंटर मेजर हमने क्या लिया, काउंटर मेजर आप कह सकते हो प्रिवेंटिव एक्शन जिससे कि वो डिफेक्ट रिपीट ना करे। और ये जो कॉज आइडेंटिफाइड किया था मैंने, ये किस हेड में किया था या जहाँ पे एक्शन लिया था किस हेड में लिया था एक्शन, तो यहाँ पे फोर एम हेड की बात कर रहा हूँ, जैसे मशीन, मेथड, मटेरियल, मैन, तो इस तरह से आपने आइडेंटिफाइड करने हैं। ये जो कॉज आइडेंटिफाइड हुआ था मेरा किस डेट में आइडेंटिफाइड हुआ था, date of opening, and then उसके बाद इस पर एक्शन लेके जो मैंने ख़त्म किया इसको, वो डेट ऑफ क्लोजिंग। तो एग्जाम्पल के लिए आप यहाँ देख रहे हैं कि 2 मई को मैंने ये आइडेंटिफाइड किया और 12 मई को ये कॉज एलिमिनेट हो गया मेरा। अब इस कॉज को एंड करने के लिए या एलिमिनेट करने के लिए मैंने वाई वाई किया या काइजन किया, वो आपने इस तरह से नोट करना है। यहाँ दे-, दोस्तों देख रहे हैं ये सारी वाई वाई करके मैंने इन पर काउंटर मेजर लिए हुए हैं। अगर आप नीचे देखेंगे तो एक जगह पे मैंने काइजन भी किया हुआ है, तो ये आप देख रहे हैं यहाँ काइजन का नंबर भी दिया हुआ है। तो इसी तरह से आपने यहाँ पे काइजन लिख देना है और काइजन का क्या नंबर है जो आइडेंटिफाइड किया है आपने, काइजन नंबर वाले कॉलम में आपने ये नोट कर देना है। अब दोस्तों यहाँ तक का काम हो जाता है आपका पूरा। अब चलते हैं नेक्स्ट हॉरिजॉन्टल डेवलपमेंट की तरफ। अब हॉरिजॉन्टली आपने भी ये डेवलपमेंट प्लान बना लाया है सिमिलर वे में। यहाँ मैंने मशीन वाइज प्लान बनाया है। अगर कोई कंपोनेंट में आपका हॉरिजॉन्टली डेवलपमेंट होना है तो वो भी आपने कैप्चर करना है। तो यहाँ एग्जांपल के लिए मैंने 10 मशीन्स लिए हैं। अगर आप ऊपर लीजेंड देखेंगे तो लीजेंड में मैंने दिखाया हुआ है जैसे not applicable. Not applicable means कि ये जो एक्शन लिया मैंने यहाँ पे drain oil from cylinder, तो सिलेंडर से जो ऑयल निकालने वाला था मेरा दो मशीनों में एप्लीकेबल नहीं है। हो सकता है मशीनों के मैन्युफैक्चरिंग या डिजाइन कुछ अलग तरह की हो जहाँ पे ये एप्लीकेबल ना हो। देन उसके बाद देखेंगे आप, मैंने लिया हुआ है डन और सस्टेन। इसमें आइडेंटिफाइड किया मैंने कि इन मशीनों पे होना है ये टिक लगा के, देन डन होने के बाद इसको ग्रीन कर दिया और इसका मतलब है कि ये सस्टेन भी है। अब यहाँ नेक्स्ट देखेंगे आप, यहाँ पे डन तो हुआ है बट रेड फिल किया हुआ है मैंने, इसका मतलब है कि ये डिफेक्ट मेरा रिपीट हो गया।
यानी कि वो सस्टेन नहीं हुआ। तो दोस्तों इसी तरह से आप भी बना सकते हो और जहाँ डिफेक्ट रिपीट होता है उसके लिए आपको दोबारा स्टडी करके फिर Action Plan और काउंटर मेजर लेने पड़ेंगे। इसके बाद आप नीचे देखेंगे कि एक ये जो एक्शन था मेरा मेटल सेंसिंग लिमिट रिड्यूस किया है मैंने, ये मेंटेनेंस की प्रैक्टिस को स्टैंडर्डाइज किया है, बट इसके लिए जो सेंसिंग लिमिट चेंज करने के लिए मेरे को यदि किसी इक्विपमेंट की या मटेरियल की ज़रूरत है मेरे को जो बाहर से परचेज होना है या किसी और अन्य रीजन की वजह से मशीन नहीं मिल पाई एक्शन के लिए, तो ये पेंडिंग शो कर रहा है। तो नो एक्शन मीन्स कि आपने सिमिलर वे में नो एक्शन नोट कर लेना है। जो टारगेट डेट है मेरी अभी आने वाली है, निकली नहीं है, लेकिन अभी भी किसी भी मशीन में कोई एक्शन नहीं हुआ है, मीन्स कि ये आपका डिलेड हो सकता है Action Plan. इसके लिए आपको अपने मैनेजमेंट से बात करनी पड़ेगी, हो सकता है कि सर इस वजह से डिले हो रहा है, तो आपको वहाँ से हेल्प लेनी पड़ेगी। सिमिलर वे में दूसरी सीट आपको दूसरे डिफेक्ट के लिए बनानी पड़ेगी, जैसे कि यहाँ मैंने दिखाया है आपको, ये ए टाइप डिफेक्ट है कैचिंग का, इसके लिए दूसरी सीट बनाई है मैंने। इसी तरह से आपको डिफरेंट डिफरेंट सीटें बनानी पड़ेंगी। ईच डिफेक्ट के लिए आपको एक सीट आइडेंटिफाइड करनी पड़ेगी जिसके अंदर आपके ए टू जेड कॉज जितने भी होंगे वो सारे आइडेंटिफाइड करके उनको लिस्टेड करना पड़ेगा, जैसे मैंने यहाँ दिखाया हुआ है। अब यहाँ आप इंटरेस्टिंग चीज़ देखेंगे, आप कैचिंग का मैंने इसीलिए आपको दिखाने के लिए लिया है कि कॉज एक ही है इसमें, डाई टेम्परेचर इंक्रीज। और इसके अगर आप देखेंगे डिफरेंट मशीनें हैं, फाइनल एक्शन भी डिफरेंट है इनके, काउंटर मेजर भी डिफरेंट है, हेड भी डिफरेंट है। तो दोस्तों इसी तरह से आपको एक कॉज के लिए हो सकता है आपके बहुत सारे कॉज आइडेंटिफाइड हों और काउंटर मेजर भी आपको अलग-अलग लेने पड़े। तो दोस्तों यहाँ तक हमने अब इस सीट को समझ लिया पूरी तरह से। अब हम नेक्स्ट जो नॉन फिल में हमने आइडेंटिफाइड किए हैं ये दो कॉज, इनके ऊपर हमने वाई वाई एनालिसिस कैसे किया है, कैसे एक्शन लिए हैं, अब एक बार वो देखते हैं। अब दोस्तों ये हमारी वाई वाई एनालिसिस सीट है, जैसा कि ऊपर लिखा हुआ है। यहाँ आप देखेंगे कि ऊपर के इसके साइड में यहाँ कुछ मैंने बेसिक इंफॉर्मेशन नोट कर रखी हैं जो कि आपको भी नोट करनी पड़ेंगी कि जो भी ये नॉन फिल का डिफेक्ट हमने आइडेंटिफाइड किया था, किस कंपोनेंट में किया था, किस मशीन पर आइडेंटिफाइड हुआ था, उसके लिए क्या फाइनल एक्शन लिया गया था। तो ये सारी चीज़ें आपने भी नोट करनी है। किस डेट में आइडेंटिफाइड हुआ था, डिफेक्ट टाइप में आपको पता ही है कि ए टाइप है मेरा, और फाइनल एक्शन लेने के बाद मेरा ये ओके हो गया था। तो अब हम चलिए वाई वाई की तरफ बढ़ते हैं। वाई वाई करने के लिए जैसा कि आपको मालूम है, कोई भी जो फाइनल एक्शन लिया जाता है दोस्तों, हम उसी को वाई वाई में फर्स्ट वाई मान लेते हैं। तो जैसे यहाँ फाइनल एक्शन मैंने लिया है, holding furnace wait for rise the metal temperature up to specs of 650 degree. तो 650 डिग्री मेटल टेम्परेचर को राइज होने के लिए मेरे को होल्डिंग फर्नेस का वेट करना पड़ा है। अब दोस्तों क्योंकि होल्डिंग फर्नेस का अगर मेटल टेम्परेचर आपको पता है कम होगा और उस पर आपने Casting कर दी तो 100% आपका नॉन फिल डिफेक्ट बनेगा ही बनेगा। तो यहाँ पे जो फर्स्ट वाई है, फर्स्ट वाई के बाद चलिए देखते हैं कि इसका आंसर क्या आता है।
अब आंसर मिला हमें metal temperature was low in holding furnace 621 degree specs of 650 degree जो रिक्वायर्ड था हमारा। अब why metal temperature low, again इसमें वाई लगाएंगे तो आंसर मिला हमें low temperature molten metal supplied from centralise furnace, यानी कि पीछे से जहाँ से सेंट्रलाइज फर्नेस से सप्लाई हुआ था उस मेटल में ही लो टेम्परेचर था। अब इसकी वाई करते हैं अगेन तो आंसर आता है हमारा जो मेटल टैप्ड हुआ वही हमारा लो टेम्परेचर पे हुआ। अब ऐसा क्यों हुआ, वाई अगेन करते हैं हम इसको तो हमारा आंसर निकल के आता है no measurement facility available at centralise furnace. तो सेंट्रलाइज फर्नेस पे हमारी कोई मेजरमेंट की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं थी। अब वाई ऐसा क्यों था, तो इसका आंसर है पुअर डिजाइन। अब पुअर डिजाइन के लिए हमने क्या काउंटर मेजर लिया वो देखते हैं दोस्तों। काउंटर मेजर लिया हमने metal temperature indicator provided at centralise furnace, यानी कि हमने वहाँ फैसिलिटी दे दी जिससे कि जब भी मेटल कोई टैपिंग करेगा सेंट्रलाइज फर्नेस से तो वहाँ जो स्पेक्स जब तक नहीं होता जब तक नहीं करेगा, जैसे ही स्पेक्स हमारा वहाँ रिक्वायर्ड टेम्परेचर पहुँच जाएगा मेटल का, देन उसको हम टैप कर सकते हैं। अब सेकंड वाई की तरफ चलते हैं। सेकंड वाई में आप देखेंगे तो ये मेरा कंपोनेंट है प्रेशर प्लेट, डिफेक्ट था नॉन फिल, मशीन नंबर वन पे आइडेंटिफाइड हुआ, डेट थी आइडेंटिफिकेशन की ये डिफेक्ट की दो मई। अब यहाँ मैंने जो फाइनल एक्शन लिया holding furnace heater element change, defect दोस्तों सेम है लेकिन final action is the different. तो अब अगेन इसकी भी वाई वाई करते हैं। अब मैंने इसको वाई में डाल दिया, holding furnace heater element change Y, answer मिला एलिमेंट वाज ब्रेक। नेक्स्ट आप देखेंगे why heater element unmatured fail before set life, क्योंकि जो भी हमने हीटर एलिमेंट की लाइफ सेट की थी उससे पहले ये अनमैच्योर्ड फेलियर हो गया। ऐसा क्यों हुआ भाई? Heater element life settle wrongly, क्योंकि यहाँ हमने हीटर की लाइफ जो सेट की थी वो रॉन्गली सेट की हुई थी। इसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा भाई heater element life settle based on assumption, यानी कि हमने हीटर एलिमेंट की life based on assumption set कर दी, या किसी हमारे सीनियर ने बोल दिया या मेंटेनेंस हेड ने बोल दिया कि चलो हम वन ईयर कर देते हैं इसको सेट। तो दोस्तों आपको ऐसे नहीं करना है, इसके लिए भी इसके पीछे कुछ डेटाबेस आपका रहना चाहिए, किसी भी इक्विपमेंट या मशीन का स्पेयर या किसी डाई का स्पेयर सेट करने के लिए आपके पास डेटाबेस होना चाहिए कि कब कब इसमें क्या क्या चेंज हुआ है, उसी बेस पर आप सेट कर सकते हो। या जैसे इसमें हमने काउंटर मेजर लिया है वो भी देख लेते हैं, क्योंकि ये रॉन्ग मेथड था। अब इसका काउंटर मेजर निकल के आया हमारा heater element change frequency settled after three month as per manufacture recommendation. तो दोस्तों आप किसी भी कम स्पेयर के लिए जो चेंज फ्रीक्वेंसी आप रखेंगे कि कब उसको रिप्लेस करना है, वो उसके लिए आप जो मैन्युफैक्चरर का रिकमेंडेशन है उसको भी कंसीडर करते हुए आप फिक्स कर सकते हो, या फिर आपके पास डेटाबेस है तो वो सबसे बेस्ट है।
अब इसके बाद चलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट डिफेक्ट था हमारा कैचिंग। अब कैचिंग के लिए आप देखेंगे, जैसा मैंने पहले भी दिखाया था कि एक ही कॉज मेरा आइडेंटिफाइड हुआ है डाई टेम्परेचर इंक्रीज, बट जो डिफरेंट डिफरेंट मेरे फाइनल एक्शन और काउंटर मेजर हैं तो उनको भी देख लेते हैं हमने वाई वाई में क्या किया हुआ है। और देन इसके बाद हम देखेंगे कि एक काइजन भी हमने किया हुआ है, ये कि काइजन हम सीट कैसे बनाते हैं और उसमें क्या क्या हमें नोट डाउन करना होता है। तो चलिए अब नेक्स्ट वाई वाई देख लेते हैं। अब ये वाई वाई की सीट है मेरी, डिफेक्ट जैसे मैंने बताया कैचिंग का है, कैचिंग In स्प्लाइन। यहाँ मैंने और थोड़ा सा क्लियर कर दिया पर्टिकुलरली कंपोनेंट में किस एरिया में आ रही है। कंपोनेंट था मेरा प्रेशर प्लेट मशीन नंबर वन पे, और इसमें जो फाइनल एक्शन लिया मैंने spray nozzle position resettled, right. अब स्प्रे पोजीशन रीसेटल क्यों करना पड़ा, अब इसकी वाई वाई एनालिसिस करते हैं। तो फर्स्ट वाई में मैंने डाल दिया है स्प्रे नोजल पोजीशन रीसेटल्ड। अगर मैं वाई लगाता हूँ तो आंसर आता है no die coat applied at affected area, यानी इफेक्टेड एरिया जहाँ था, जहाँ कैचिंग आ रही थी वहाँ डाई कोट लग ही नहीं रहा था। अब ऐसा क्यों हो रहा था कि क्योंकि die coat spray direction was disturb. अब डिस्टर्ब क्यों हो गया, क्योंकि इसमें फ्लेक्सिबल पाइप वर यूज्ड, तो जो फ्लेक्सिबल पाइप थे कॉपर के वो यूज किए गए थे, जिनकी वजह से ये डिस्टर्ब हो गई थी पोजीशन डाई कोट स्प्रे की। अब इसमें गलती क्या हुई, अगेन पुअर डिजाइन। तो दोस्तों यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि आपका जो भी वाई वाई एनालिसिस होता है, वाई वाई एनालिसिस का जो लास्ट आंसर होगा वो आपका या तो पुअर डिजाइन, वीक डिजाइन या किसी सिस्टम में आना चाहिए। अगर आपका वो वाई वाई का एनालिसिस निकल के लास्ट में आता है मैंस के ऊपर, यानी कि ऑपरेटर ने चेक शीट नहीं फिल की, ऑपरेटर ने इंस्पेक्शन नहीं किया, ऑपरेटर ने ये एक्शन नहीं लिया, ऑपरेटर ने ये काम नहीं किया, तो इसका मतलब है कि आपका वाई वाई सही नहीं हुआ है। अगर आप एक्शन ले भी लोगे उस एरिया में तो एक्शन हमेशा रिपीट करता रहेगा, क्योंकि मैन के ऊपर अगर आपने सारी चीज़ें छोड़ दी तो कभी भी आपका वो एक्शन या काउंटर मेजर सस्टेन नहीं होगा। तो दोस्तों यहाँ जो पुअर डिजाइन का ये इशू आया, इसके लिए अब हमने काउंटर मेजर क्या लिया, तो दोस्तों इसका काउंटर मेजर निकल के आया component wise spray cassette made with fixed location of nozzle. मैंने कैसेट बनाई, एक कैसेट के अंदर फिर नोजल को यूज़ किया और उन नोजल की डायरेक्शन मैं फिक्स कर दी कंपोनेंट की लोकेशन के हिसाब से कि जहाँ जहाँ मेरे को डाइकोट स्प्रे करना है वो उसी लोकेशन पर जाके डाइकोट लगे। इस केस में यदि मैं कंपोनेंट वाइज नोजल को फिक्स करता हूँ तो उसमें डिस्टर्ब होने के चांस बिल्कुल जीरो होते हैं। अब दोस्तों अगली वाई वाई देख लेते हैं। इसमें आप देखेंगे अगेन सेम कॉज जो आ रहा है मेरा कैचिंग का ही आ रहा है स्प्लाइन एरिया में, लेकिन कंपोनेंट यहाँ चेंज है, ये सेंटर क्लच में है, है डिफेक्ट सेम ही। अब इसमें जो फाइनल एक्शन लिया है मैंने वो लिया है moving side air blow pipe changed. तो एयर ब्लो पाइप को चेंज क्यों करना पड़ा, वाई लगा देते हैं इसमें, तो आंसर आता है हमारा air blow pipe was crack.
क्रैक क्यों हो गया दोस्तों? इसमें वही लगाते हैं तो molten metal was stuck in air pipe. जो मोल्टन मेटल था, जो हीट होता है काफ़ी, जिसके अंदर 650 डिग्री टेम्परेचर होता है, वो एयर पाइप में जाके चिपक गया था। अब ऐसा क्यों हुआ? Why metal was spread out from the die during short perform, यानी जब डाई में शॉर्ट लगा मशीन के ऊपर तो डाई से मेटल स्प्रेड आउट हो गया और जाके वो पाइप में चिपक गया। अब वाई स्प्रेड आउट मेटल? क्योंकि गैप क्रिएट हो गया डाई में फिक्स्ड एंड मूविंग सरफेस के बीच में, जिसकी वजह से वहां से मेटल स्प्रेड आउट हुआ। अब ऐसा गैप क्रिएट क्यों हुआ, वाई किया हमने अगेन, तो die locking force was unequal. अब why unequal? Strain gauging was not done. अब स्ट्रेन गेजिंग क्यों नहीं हुई? क्योंकि स्ट्रेन गेजिंग का हमारा कोई प्लान ही नहीं था, हम कभी भी कर लेते थे जब भी मन करता था। तो दोस्तों यहाँ अब काउंटर मेजर हमने निकाला, तो काउंटर मेजर हमारा निकल के आया strain gauging plan has made every month, यानी मंथली हम स्ट्रेन गेजिंग करेंगे मशीन के ऊपर, जिससे कि हमारा कोई भी इस तरह का मटेरियल स्प्रेड आउट ना हो। और जो स्ट्रेन गेजिंग का दोस्तों आपको फंडा मैं क्लियर कर देता हूँ। स्ट्रेन गेजेस का मतलब होता है कि मशीन में जो फोर पिलर होते हैं, फोर पिलर के ऊपर लोड का डिस्ट्रीब्यूशन सिमेट्रिक होना चाहिए। अगर वो अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन है तो जो लॉकिंग फोर्स है आपकी चारों पिलर के या चारों कोनों पे डाई पे सही नहीं लगेगी, जिसकी वजह से जहां लॉकिंग फोर्स कम लगेगी उस साइड से डाई जो है फ्लैश मार सकती है। तो यहाँ से हमने ये सीखा कि सेम डिफेक्ट के लिए आपके फाइनल एक्शन भी डिफरेंट हो सकते हैं और आपके काउंटर मेजर भी डिफरेंट हो सकते हैं। अब दोस्तों चलते हैं हम काइजन सीट पे। तो यहाँ देख रहे हैं जैसे ये मेरी काइजन सीट है, यहाँ मैंने नाम दिया है इसका काइजन आइडिया सीट, आप भी कुछ नाम दे सकते हो, सेम नाम रख सकते हो आप। दूसरी साइड में देख रहे हैं कंपनी लोगो, यहाँ जो कंपनी में आप काम करते हो उसका लोगो आ जाएगा। इसके बाद यहाँ देख रहे हैं काइजन थीम क्या है। काइजन थीम थी मेरी टू एलिमिनेट कैचिंग, कैचिंग को हमने एलिमिनेट करना है। तो दोस्तों ध्यान रखना, काइजन में हमेशा हमें किसी भी डिफेक्ट को जो टारगेट लेते हैं जीरो करने का ही लेते हैं, तो इसलिए यहाँ यूज़ किया गया है टू एलिमिनेट कैचिंग, कैचिंग को एलिमिनेट करना है। अब इसका आइडिया क्या था, जैसा कि हमने एक्सेल की शीट में देखा, no bend in cooling pipe. Cooling pipe में जो बैंड था जिसकी वजह से हमारा प्रॉब्लम आई थी वो बैंड नहीं होना चाहिए। अब यहाँ एक्चुअल प्रॉब्लम क्या थी जो हमने फेस की, die temperature was more, it was 320 degree centigrade against 250 degree centigrade. क्योंकि जो डाई का टेम्परेचर है 250 डिग्री सेंटीग्रेड से मेरा अगर ऊपर जाता है तो कैचिंग आनी शुरू हो जाती है। तो इसके लिए आप यहाँ पे दोस्तों डिफेक्ट का फोटो भी शो कर सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ डाला हुआ है ये। इसके साथ में आप उसको दिखा भी सकते हैं कि इस जगह मेरा ये डिफेक्ट जोन है, जैसे और क्लैरिटी आएगी आपको। अब इसकी जैसे वाई वाई एनालिसिस आप देखेंगे यहाँ, तो फर्स्ट वाई मैंने लिया हुआ है जो मेरा फाइनल एक्शन था, again die temperature was more, it was 320 degree centigrade. Why die cooling water flow was less, why cooling pipe was bent, why flexible rubber type pipe was use at corner area. तो आपको पता है दोस्तों, अगर किसी भी हम कॉर्नर एरिया में अगर फ्लेक्सिबल पाइप यूज़ करेंगे तो वो इस तरह से बैंड हो जाएगा। तो बैंड होने से क्या हुआ, मेरा वाटर फ्लो कम हुआ। वाटर फ्लो कम होने से जो डाई का कूलिंग रेट था वो कम होने से वहाँ पर डाई हीटअप हो गई। अब ये एक्चुअली काउंटर मेजर का जो फाइनल रूट कॉज निकल के आया काउंटर मेजर का, वो था वीक डिजाइन। तो वीक डिजाइन के ऊपर हमें काउंटर मेजर लेना है। अब काउंटर मेजर हमने क्या लिया, अब यहाँ देखेंगे बिफोर और आफ्टर। तो काउंटर मेजर लिया हमने flexible rubber pipe replace with sheet metal. तो यहाँ जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों, ये जो फ्लेक्सिबल पाइप था, इस फ्लेक्सिबल पाइप को हमने सीट मेटल के पाइप के साथ रिप्लेस कर दिया, राइट। अब ये काम होने के बाद हमें रिजल्ट एरिया भी मॉनिटर करना है। तो जैसे आप देख रहे हैं यहाँ अप्रैल 21 में 205 पीस मेरे हर महीने रिजेक्ट हो रहे थे। इससे पहले का भी रिकॉर्ड आप शो कर सकते हो। 1 से 15 मई तक मेरे 89 पार्ट रिजेक्ट हुए, परंतु जब मैंने काउंटर मेजर 16 मई को लिया तो उसके बाद से Rejection जीरो हो गया, यानी मेरा ये काउंटर मेजर सही है जो मैंने लिया है। उसके बाद इस डिफेक्ट के लिए मेरा कोई भी पार्ट रिजेक्ट नहीं हुआ। अब दोस्तों ये रिजल्ट एरिया के बाद हम नेक्स्ट चलते हैं। बेंचमार्क यहाँ हमने नोट किया हुआ है 205, तो बेंचमार्क नेचुरली यही रहेगा, जो 205 मेरे कंपोनेंट रिजेक्ट होते थे वही बेंचमार्क है। टारगेट आपको जैसे मैंने बताया कि आपने ये जीरो ही रखना है हमेशा। नेक्स्ट उसके बाद आता है आपका काइजन स्टार्ट कब हुआ और फिनिश कब हुआ, वो डेट नोट करनी है आपने। टीम मेंबर जो काम करने वाली टीम थी कौन कौन सी थी, उसमें आपकी प्रोडक्शन की होगी, डाई मेंटेनेंस की होगी, क्वालिटी की होगी, तो सारी टीम मेंबर आ जाएंगे। बेनिफिट एरिया क्या है दोस्तों, यहाँ पे आप देखेंगे तो बेनिफिट एरिया मेरा है प्रोडक्शन इंक्रीज 205 नंबर्स पर मंथ। तो प्रोडक्शन नेचुरली जब ये जीरो हो गया डिफेक्ट मेरा, तो 205 पीस मेरे पर मंथ इंक्रीज हो गए। अब इसका बेनिफिट एरिया को ऊपर भी आप देखेंगे दोस्तों, यहाँ भी नोट किया हुआ है कि काइजन ये क्वालिटी ने किया या क्वालिटी हेड में हुआ सॉरी, और इसका जो रिजल्ट मेरे को मिला वो प्रोडक्शन इंक्रीज हुआ मेरा और क्वालिटी में डिफेक्ट जीरो हुआ, दो जगह मिला। अब नेक्स्ट उसके बाद देखते हैं इसका हाउ टू मेंटेन। अब ये काइजन को हमें मेंटेन कैसे करना है, यहाँ देखेंगे काइजन दो तरह के होते हैं, रिवर्सिबल, इरिवर्सिबल। दोस्तों अगर आपको ये सारी चीज़ें क्लियर नहीं है, वाई वाई एनालिसिस कैसे करना है, काइजन कितने तरह के होते हैं, काइजन में हमें क्या क्या करना होता है, तो इसके ऊपर अगर आप दोस्तों कमेंट करेंगे और चाहेंगे कि मैं इसके ऊपर वीडियो बनाऊं तो जल्दी ही मैं इसके ऊपर भी एक डिटेल में वीडियो बनाऊंगा दोनों टॉपिक के ऊपर अलग अलग, जिससे कि आपको और अच्छी तरह से क्लैरिटी आएगी कि किसी भी वाई वाई के करने में हमने क्या करना है और काइजन करने में हमें क्या क्या सावधानी लेनी है और कैसे काइजन किया जाता है और उसको कैसे हम नोट डाउन करते हैं। अब यहाँ नेक्स्ट देखते हैं, जैसे रिवर्सिबल या इरिवर्सिबल। तो ये मैंने नोट किया हुआ है, ये इरिवर्सिबल है, यानी ये वापस नहीं होगा, क्योंकि रबर पाइप की जगह जब आपने ये स्टील पाइप लगा दिए तो नेचुरली ये दबने से तो रहा। अब इसके लिए तो काफ़ी फोर्स चाहिए दबाने के लिए, जो कि पॉसिबल नहीं है। अब अगर आपका यही रिवर्सिबल होता, जैसे यहाँ दिया हुआ है if reversible then to be include in, फिर आपको अगर रिवर्सिबल है तो इस तरह से आपको किसी डाई चेक शीट में मेंटेन करना है, क्वालिटी प्लान में करना है या कोई सेटिंग स्टैंडर्ड बनाना पड़ता है। ये मैंने जस्ट आपको एग्जांपल के लिए यहाँ दिखाया हुआ है, क्योंकि ये रिवर्सिबल है इसलिए इसमें ये एप्लीकेबल नहीं होगा, बट मैंने आपको एक एग्जांपल के लिए इसको दिखाया हुआ है। अब बात आती है अगेन इसके हॉरिजॉन्टल डिप्लॉयमेंट की। तो यहाँ मैंने हॉरिजॉन्टल डिप्लॉयमेंट भी नोट किया हुआ, आप देखेंगे मशीन नंबर नोट की हुई है सारी, टारगेट डेट क्या है इनकी, जो लास्ट टारगेट डेट होगी वो पुट करनी है आपने, और यहाँ रेस्पॉन्सिबिलिटी किसकी रहेगी वो ज़रूर डालनी है आपने, डाई मेंटेनेंस करेगा ये काम सारा। अभी स्टेटस क्या चल रहा है मेरा, अंडर प्रोसेस है। तो काइजन शीट के अंदर भी जो एक्सेल की शीट में इंफॉर्मेशन थी सेम इंफॉर्मेशन रहेगी। अब जब ये मेरा हॉरिजॉन्टल डिप्लॉयमेंट कंप्लीट हो जाएगा तो हम काइजन की शीट में भी कंप्लीट दिखा के इसको क्लोज कर देंगे।